भविष्य भारत का पुस्तक एक व्याख्यानमाला पर आधारित है। दिल्ली के विज्ञान भवन में सितंबर 2018 में इस व्याख्यानमाला का आयोजन किया गया था, जिसका विषय था भविष्य का भारत, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का दृष्टिकोण। इस विषय पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक पूजनीय डॉक्टर मोहन भागवत जी द्वारा समाज के मूर्धन्य लोगों को संबोधित किया गया था। इस पुस्तक की विशेष बात यह है, इसमें डॉक्टर साहब के संबोधन के साथ ही ऐसे अनेक प्रश्नों और उनके उत्तरों को शामिल किया गया है जो अक्सर लोगों के मन में आते हैं। संघ क्या है, संघ क्या करना चाहता है, क्यों करना चाहता है, संघ क्यों हिंदुत्व की बात करता है और संघ के समक्ष भारत का विजन क्या है, इस तरह के अनेक विषयों पर डॉक्टर साहब के प्रेरणादायक विचार इस पुस्तक में संकलित हैं। अपने व्याख्यान में डॉक्टर साहब एक स्थान पर कहते हैं, संघ कभी भी व्यक्तिगत प्रसिद्धि नहीं चाहता, बल्कि जो कार्य वो कर रहा है उनकी प्रसिद्धि चाहता है। इसीलिए संघ समाज में ऐसे कार्य करता है जो दूसरों के लिए उदाहरण बनते हैं। संघ के स्वयंसेवकों के बारे में वे कहते हैं, संघ का स्वयंसेवक संघ का स्वयंसेवक है। अपने बाकी जीवन में वह जो चाहता है करता है, वह अपने कार्य क्षेत्र को स्वयं चुनता है। इसीलिए आज संघ के स्वयंसेवक अनेक क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं। वह कहते हैं, संघ सबको जोड़ने का प्रयास करता है, संघ संपूर्ण समाज को संगठित करना चाहता है। संघ और राजनीति पर अपने विचार रखते हुए डॉक्टर साहब कहते हैं, भले ही राजनीति या सरकार के उच्च पदों पर स्वयंसेवक नियुक्त हों, मगर सरकार की नीतियों पर हमारा कोई प्रभाव नहीं है। उनके पास अपनी विचार दृष्टि है। संघ साफ कहता है, राष्ट्र के लिए राष्ट्रहित के विचार और एक नीति का स्वप्न लेकर काम करने वालों के पीछे खड़े हो जाओ। हिंदुत्व को लेकर संघ के विचारों को स्पष्ट करते हुए अपने संबोधन में डॉक्टर साहब कहते हैं, विविधता में एकता, समन्वय, त्याग, संयम, कृतज्ञता जैसे मूल्य समुच्चय का नाम हिंदुत्व है। हिंदुत्व की सहकल्पना किसी विशिष्ट पूजा का समर्थन नहीं करती। हिंदुत्व की सहकल्पना विशिष्ट भाषा, प्रांत या प्रदेश को नहीं मानती। हिंदुत्व की सहकल्पना समस्त सृष्टि के साथ समाज सुख और व्यक्ति सुख को एक साथ रखने वाली है। भारतवर्ष में जो है वह सब हमारी भाषा में हिंदू है।
संघ का काम इस बंधुभाव के लिए है और इस बंधुभाव के लिए एक ही आधार है, विविधता में एकता। वो विचार देने वाली हमारी चलती आई हुई विचारधारा है, उसको दुनिया हिंदुत्व कहती है। इसलिए हम कहते हैं कि हमारा हिंदू राष्ट्र है। हिंदू राष्ट्र है, इसका मतलब इसमें मुसलमान नहीं चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। जिस दिन ये कहा जाएगा कि यहाँ मुसलमान नहीं चाहिए, उस दिन वो हिंदुत्व नहीं रहेगा। वो तो विश्व कुटुंब की बात करता है।
जिस दिन हम कहेंगे कि केवल वेद चलेंगे, बौद्ध मत नहीं चलेगा, वो वेदों को नहीं मानता, वो हिंदुत्व नहीं रहेगा। क्योंकि सत्य की सतत खोज हमारे देश में चली है और उसके क्रम में अनेक दर्शन उत्पन्न हुए, उन सबकी मान्यता है, वो सब सत्य है, ऐसी सबकी श्रद्धा है, होनी चाहिए। इस हिंदुत्व को लेकर हम चलते हैं क्योंकि इस बंधुभाव को वैचारिक आधार देने वाला वही एकमात्र विचार है।
जीविका उपार्जन के लिए धन के उपयोग पर चर्चा करते हुए डॉक्टर साहब कहते हैं, कमाई से विरोध नहीं, लेकिन कमाई सब कुछ नहीं। कमाओ जी भरकर कमाओ, लेकिन दिल खोलकर बांटो। मुख्य बात यह है, कमाई से ज्यादा कमाई का उपयोग कैसे करना है, ये सीखना होगा। सक्सेसफुल जीवन मीनिंगफुल जीवन भी होना चाहिए। इस व्याख्यान माला के भाग में प्रश्न उत्तर के सत्र का भी आयोजन किया गया था। प्रश्न उत्तर वाले सत्र में जाति व्यवस्था, हिंदुत्व, संघ और जाति व्यवस्था, शिक्षा में भारतीय मूल्य, भाषा, महिलाएं और संघ का दृष्टिकोण, हिंदुत्व को लेकर आक्रोश और हिंसा, गौरक्षा, धर्मांतरण, जनसंख्या नीति, आरक्षण, एससी, एसटी एक्ट, संघ और अल्पसंख्यक, देश की आंतरिक सुरक्षा से जुड़ी चुनौतियां, समान नागरिक संहिता, संघ और राजनीतिक दल, आर्थिक परिस्थिति और बेरोजगारी और संघ की कार्य पद्धति जैसे अनेक विषयों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर पूजनीय मोहन भागवत जी ने विस्तार पूर्वक दिए। वास्तविकता में इस छोटी सी पुस्तक के अध्ययन से पता चलता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का दृष्टिकोण राष्ट्र के लिए कितना दूरगामी और स्पष्ट है। भविष्य का भारत, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का दृष्टिकोण। व्याख्यान माला का आयोजन 17, 18, 19 सितंबर 2018 को दिल्ली के विज्ञान भवन में किया गया था। इस व्याख्यान माला में प्रकट हुए सभी विचारों को एक छोटी पुस्तक में इसलिए समाहित किया गया है ताकि संघ के प्रति फैलाए जाने वाली गलतफहमियां दूर हों। संघ राष्ट्र को विश्वगुरु बनाने की दिशा में कार्य कर रहा है। इस पुस्तक के अध्ययन से ये चित्र साफ हो जाता है। विमर्श प्रकाशन द्वारा इस व्याख्यान माला में प्रकट हुए विचारों को एक पुस्तक के आकार में संकलित किया गया है। वास्तव में यह पुस्तक विचारों का एक कोश है जिसे पढ़कर संघ की विचारधारा का पता चलता है।